नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज सबसे बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज क्रिप्टो बिल पास हो चुका है इंडिया के बजट में। कल से आज बजट पेश होना था, तो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर इंडिया की निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने कहा है कि क्रिप्टो बैन नहीं होगा, क्रिप्टो रेगुलेट होगा, बिटकॉइन भी रेगुलेट होगा और पार्लियामेंट में इसकी मंजूरी दे दी गई है और डिजिटल एसेट के रूप में ऑफिशियली अनाउंस किया गया है। और इसे डिजिटल एसेट्स है तो इसमें थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा विथ कैपिटल गेन्स। और ये कैपिटल गेन्स पूंजी लाभ जिसे कहते हैं, पूंजी लाभ के अंतर्गत इसका इनकम दर्शाया जाएगा टैक्स में और कोई डिडक्शन की कोई उम्मीद नहीं होगी इसमें और थर्टी परसेंट टैक्स देना ही पड़ेगा। तो ऐसा निर्मला सीतारमन जी ने कहा है, फाइनेंस मिनिस्टर। और ये बहुत अच्छी बात है क्रिप्टो मार्केट बूम होने के लिए। ऐसे ही किसी न्यूज़ का इंतज़ार कर रहे थे हम सभी। तो अब देखते हैं कि मार्केट कहाँ तक जाके ग्रो करता है, क्योंकि बहुत महीनों से बेरिश चल रहा था। उसका कारण ये भी था कि सभी असमंजस में थे कि इंडिया में बैन होगा नहीं होगा, और सभी ने पैनिक सेलिंग करके अपना लॉस बुक कर लिया था। तो देखते हैं कि क्या होता है आगे। इंडिया के सबसे अच्छी न्यूज़ में से ये एक न्यूज़ है कि क्रिप्टो बैन नहीं होगा। और सभी को लगा था कि क्रिप्टो बैन नहीं होगा, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन की कमी के कारण ऐसा हो गया कि पैनिक सेलिंग करना पड़ा। तो अब रास्ता क्लियर है और इसे एक अप्रैल से इसका टैक्स रेट लागू कर दिया जाएगा। बहुत अच्छी बात है सभी भारतवासियों। दोस्तों, कार्दानो ने रिकॉर्ड बनाया है कि पंद्रह हज़ार परसेंट इंक्रीज़ हुआ है वेल एड्रेस, मतलब वेल ने इस खरीदारी के मामले में बहुत ज़्यादा ग्रोथ हुई है कार्दानो की, पंद्रह हज़ार परसेंट ग्रोथ हुई है वेल जो एड्रेस्ड हुए हैं कार्दानो के प्लेटफॉर्म पे उसके मुताबिक। तो ये बहुत अच्छी बात है कार्दानो। दोस्तों न्यूज़ बहुत बड़ी है क्योंकि इंडिया में आज बहुत खुशी का दिन है कि क्रिप्टो रेगुलेट हो गया, फाइनली क्रिप्टो रेगुलेट हो गया। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। कमेंट करके बताइएगा मुझे कैसा लग रहा है आप सबको कि क्रिप्टो रेगुलेट हो गया और थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा कैपिटल गेन के रूप में, और इसे कैपिटल गेन के सेक्टर में रखा गया है, पूंजी लाभ, और जितने भी cryptocurrency हैं सब में थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। और इंडिया प्रिपेयर कर रही है खुद का डिजिटल रुपए लॉन्च करने के चक्कर में। ये देखिए, India set launch digital rupee in twenty twenty two और tenth country venture in C B D Cs. दसवीं कंट्री होगी भारत जो खुद का लॉन्च करेगी सी बी डी सीज। और हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन, उनको बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने डिजिटल करेंसी को अपनाया और ब्लॉकचेन सिस्टम को समझा कि बाकी कंट्री से फाइट करने के लिए, कंपटीशन बनाए रखने के लिए क्रिप्टो रेगुलेट होना बेहद ज़रूरी था। और जिन्होंने भी पैनिक सेलिंग किया था नवंबर में, बिटकॉइन मार्केट क्रैश हुआ था, अभी भी बेरिश चल रहा है और देखते हैं अब कहाँ हाइप जाके बनाएगा सभी cryptocurrency.